Hello everyone, TikLES academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में how to draw SFD and BMD ये टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका सेकंड प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है हम पढ़ेंगे। यहाँ पे एक डायग्राम दिया है और इसके लिए क्वेश्चन में लिखा है draw SFD and BMD for the beam shown in figure. देखो यहाँ पे एक बीम दिया है, ये एक सिंपली सपोर्टेड बीम है। कैसे समझ में आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे लेफ्ट साइड में एक सपोर्ट रिएक्शन है, राइट साइड में एक सपोर्ट रिएक्शन है, तो ये हो गया सिंपली सपोर्टेड बीम। और इसके ऊपर कुछ लोडिंग दी है। यहाँ पे दो पॉइंट लोड दिए हैं, पॉइंट लोड बोलो या कॉन्सेंट्रेटेड लोड बोलो। देखो थ्री किलोन्यूटन का पॉइंट लोड और फाइव किलोन्यूटन का पॉइंट लोड है और उसी के साथ साथ यहाँ पे एक यूडीएल दिया है। देखो ये है यूडीएल यानी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड या फिर बोलो रेक्टेंगुलर लोड, और यहाँ पे ये टू किलोन्यूटन पर मीटर का यहाँ पे यूडीएल दिया है, ठीक है, इस तरह से। और ये लेंथ की अगर बात करें तो टोटल बीम जो है ये सेवन मीटर का है, three plus two plus two that is seven metre का ये बीम दिया है। और इसके लिए हमें यहाँ पे SFD and BMD draw करना है। SFD यानी SHEAR FORCE DIAGRAM, तो BMD यानी BENDING MOMENT DIAGRAM। तो चलो हम इसका अब सॉल्यूशन बनाएंगे, SFD BMD draw करेंगे। और ये ड्रॉ करने का टेक्निक बिल्कुल वैसा ही रहेगा, इसके लिए हम वही रूल्स का यूज करेंगे जो हमने इसके पहले के प्रॉब्लम में यूज किए थे। अगर आपने इसके पहले का प्रॉब्लम, अगर आपने इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है तो आप याद से देख लीजिएगा, उससे आपका SFD BMD का पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो चलो अब हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, देखो SFD BMD के प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए इसको स्टेप वाइज सॉल्व करना पड़ता है। सबसे पहला का, आ, सबसे पहले क्या करना होता है वो समझ लो। देखो स्टेप्स क्या होती है, स्टेप्स आपको यहां बता देते हैं। सबसे पहली स्टेप होती है to find the support reactions. सबसे पहले आपको सपोर्ट रिएक्शंस फाइंड आउट करना होता है। जैसे यहां पे ए पॉइंट पे ये सपोर्ट रिएक्शन है तो ये रिएक्शन को हम नाम देंगे यहां पे आर ए, ठीक है, इसको हम कहेंगे आर ए। बी पॉइंट पे जो सपोर्ट रिएक्शन है इसको हम नाम देंगे आरबी। तो पहला स्टेप होता है to find the support reactions. तो हम पहले क्या करेंगे, R A R B support reactions find out करेंगे। एक बार आपको आर ए आर बी मिल जाता है, then second step में आपको एस एफ कैलकुलेशन करना होता है, क्योंकि आपको SFD ड्रॉ करना है तो SFD ड्रॉ करने के लिए आपको एस एफ कैलकुलेशन करना पड़ेगा और एस एफ कैलकुलेशन करने के बाद ही आपका SFD बन पाएगा। SFD जो है वो इसी डायग्राम के नीचे बनता है, ठीक है। और उसके बाद आपको BMD ड्रॉ करना है, तो BMD जो है वो SFD के नीचे ड्रॉ होता है, लेकिन BMD ड्रॉ करने के लिए आपको BM कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो थर्ड स्टेप होता है यहां पे BM कैलकुलेशन करना है, ठीक है। तो ये तीन स्टेप्स रहेंगी, ये तीन स्टेप्स के थ्रू हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं। तो चलो हम सबसे पहला स्टेप यहां पे फॉलो करेंगे। पहले स्टेप में हमें क्या फाइंड आउट करना है, यहां पे R A R B find out करना है। लेकिन R A R B find out करना यानी सपोर्ट रिएक्शंस फाइंड आउट करने के लिए आपको यहां इक्विलिब्रियम कंडीशंस का यूज करना होता है। इक्विलिब्रियम की टोटल तीन कंडीशंस होती है। देखो तीनों कंडीशंस के बारे में बता देते हैं। पहली condition summation of F of X equal to zero, दूसरी condition summation of F of Y equal to zero, एंड तीसरी condition summation of moment equal to zero. ये तीन कंडीशंस का यूज करके आपको पहले सपोर्ट रिएक्शंस फाइंड आउट करना है। ऐसे में ये तीनों कंडीशंस की जानकारी आपको होना चाहिए। आपको summation of F of X करते आना चाहिए, summation of F of Y करते आना चाहिए, आपको समेशन ऑफ मोमेंट करते आना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट होता है मोमेंट। मोमेंट में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है, तो ये सभी कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होना चाहिए। उसी के साथ साथ आपको एफबीडी ड्रॉ करते आना चाहिए। अगर कोई इंक्लाइंड फोर्स है तो इंक्लाइंड फोर्सेस को रिजॉल्व करते आना चाहिए। तो ये सभी कॉन्सेप्ट्स इसके पहले के इक्विलिब्रियम के अगर आपके क्लियर है तो आप आसानी से सपोर्ट रिएक्शंस फाइंड आउट कर सकते हैं। एक बार सपोर्ट रिएक्शंस मिल गए तो फिर हम उसका यूज करके आसानी से एसएफ कैलकुलेशन, बीएम कैलकुलेशंस करके SFD BMD बना सकते हैं। समझ में आया? तो चलो फाइनली अब हम यहां सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, R A R B find out करना है जो कि सपोर्ट रिएक्शंस है। लेकिन उसके लिए सबसे पहले यहां पे एक और डायग्राम ड्रॉ करेंगे। हम यहां पे एफबीडी ड्रॉ कर लेते हैं। एफबीडी यानी फ्री बॉडी डायग्राम। हम क्या करेंगे, ये जो बीम ए बी है इसमें यहाँ पे जो यूडीएल दिया है, देखो ये जो यूडीएल है इसको हम यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं एक एफबीडी के माध्यम से, हम वो शो करेंगे। तो ये हम मिटा देंगे यहाँ पे और इसके नीचे एफबीडी बनाएंगे। तो ये देखिए ये हम एफबीडी यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं। एफबीडी यानी फ्री बॉडी डायग्राम। ये कोई SFD या BMD नहीं है, ये हम फ्री बॉडी डायग्राम क्यों बना रहे हैं, क्योंकि हमें सपोर्ट रिएक्शंस फाइंड आउट करना है और यहाँ पे यूडीएल दिया है इसलिए हम इसके नीचे इसका एफबीडी बना रहे हैं, only to find the support reactions. एक बार हमें सपोर्ट रिएक्शंस मिल जाते हैं तो फिर ये एफबीडी को हम मिटा देंगे और इसके ये जो मेन डायग्राम दिया था इसी के नीचे SFD और फिर BMD बनाएंगे। ठीक है, ये एफबीडी सिर्फ सपोर्ट रिएक्शंस फाइंड आउट करने के लिए है। ओके, तो यहां पे देखो सब कुछ हमने एज it is show किया है। ठीक है, बस ये यूडीएल को अब हमें सॉल्व करना है। हमने आपको कहा था यूडीएल को पॉइंट लोड में कन्वर्ट करना है, तो चलो ये यूडीएल को हम पॉइंट लोड में कन्वर्ट करेंगे। तो यहां पे ये यूडीएल के ऊपर क्या लोड दिया है, 2 किलो न्यूटन पर मीटर, और इसका बेस क्या दिया है, बेस है 3 मीटर। तो यहां पे 2 किलो न्यूटन पर मीटर है, पर मीटर यानी 1 मीटर के पीछे 2 किलो न्यूटन। तो इसका बेस क्या है, बेस है 3 मीटर। तो इसका, इसके ऊपर यहां पे कितना पॉइंट लोड अप्लाई होगा, तो यहां पे 2 इंटू थ्री करना पड़ेगा। 2 इंटू थ्री इसका मतलब वो हो जाएगा 6 किलो न्यूटन। तो 6 किलो न्यूटन का पॉइंट लोड आपको ए और सी के बीच में शो करना है, लेकिन कहां पे, वो आपको at the middle of base show करना होता है, at the centre of base. तो इसका बेस क्या है, इसका बेस है 3 मीटर। तो at the centre of base ये हम शो करेंगे इसका लोड, इसका पॉइंट लोड हमने इनडायरेक्टली हम क्या कर रहे हैं, यूडीएल को पॉइंट लोड में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो ये देखिए हमने यूडीएल को पॉइंट लोड में यहाँ पे कन्वर्ट कर लिया है और इसका यहाँ पे, आ, यहाँ पे, आ, कितना लोड शो करना है, 6 किलो न्यूटन का ये हम यहाँ पे लोड शो कर रहे हैं। और बेस जो है वो दो पार्ट में डिवाइड हो गया, इधर है 1.5 मीटर और इधर है 1.5 मीटर, टोटल हो गया 3 मीटर। ठीक है, ये है पूरा 3 मीटर, 1.5 1.5 ऐसे दो पार्ट में डिवाइड हो गया। तो ये हमने फाइनली यूडीएल को यहाँ पे पॉइंट लोड में कन्वर्ट कर लिए और वो एग्जैक्टली कौन से पॉइंट पे एक्ट हो रहा है वो भी हमने यहाँ पे शो किया है। ओके, और अब हम यहाँ पे इक्विलिब्रियम कंडीशंस ये जो बताए हैं इसको हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे और support reactions R A and R B का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो जैसा हमने कहा था इसके लिए इक्विलिब्रियम कंडीशंस यूज करना है, तो इक्विलिब्रियम की टोटल तीन कंडीशंस होती है, तीन में से कौन सी कंडीशन यूज करना, तो जो पहली कंडीशन है summation of F of X, वो हम यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। वो इसीलिए क्योंकि summation of F of X यानी समेशन ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्सेस, यहाँ पे जितने भी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस होते हैं उनका समेशन, लेकिन यहाँ देखो कोई भी हॉरिजॉन्टल फोर्स नहीं है, तो summation of F of X वाली जो कंडीशन है उसको छोड़ो। सेकंड कंडीशन यहाँ पे अप्लाई करो, सेकंड कंडीशन है summation of F of Y. Summation of F of Y यानी समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस, मतलब यहाँ पे जितने भी ऐसे वर्टिकल फोर्सेस है उनका समेशन। तो यहाँ पे वर्टिकल फोर्सेस तो सभी के सभी वर्टिकल ही है, लेकिन उसमें आर ए और आर बी दोनों अननोन है, दोनों अननोन है तो summation of F of Y में कुछ भी सॉल्व नहीं होगा। अगर आपने summation of F of Y किए तो उसमें आर ए आर बी के फॉर्म में एक इक्वेशन आएगा, ठीक है। चलो हम आपको वो करके बता देते हैं। Summation of F of Y यानी समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस, और समेशन करने का रूल वर्टिकली अपवर्ड जाने वाले फोर्सेस प्लस करना होता है, ठीक है। तो आर ए अपवर्ड जा रहा है प्लस, आर बी अपवर्ड जा रहा है प्लस, तो ये हम यहां लिख लेंगे R A plus R B, और बाकी सभी फोर्सेज जो है वो डाउनवर्ड एक्ट हो रहे हैं, it mean सभी के सभी माइनस में आएंगे, minus six minus three minus five equal to zero, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पे जैसा हमने कहा था इक्वेशन आएगा, so R A plus R B, ये minus six minus three minus nine minus nine minus five minus fourteen, और इसको राइट साइड में शिफ्ट करो तो ये हो गया प्लस फोर्टीन, ठीक है। तो ये सॉल्व नहीं होगा, इसको फिलहाल इक्वेशन नंबर वन कहो, क्योंकि यहाँ पे आर ए आर बी दो अननोन है इसलिए ये सॉल्व नहीं हुआ। तो ये हमने इक्विलिब्रियम का सेकंड कंडीशन अप्लाई की है। चलो अब इक्विलिब्रियम का थर्ड कंडीशन यहाँ पे अप्लाई करेंगे, समेशन ऑफ मोमेंट। मोमेंट आपको अप्लाई करना है। अब मोमेंट कौन से पॉइंट पे अप्लाई करना है, चॉइस आपकी है। मोमेंट या तो ए पॉइंट पे अप्लाई करो या तो बी पॉइंट पे अप्लाई करो, आंसर एक ही आता है, ठीक है। तो चलो हम मोमेंट जो है वो ए पॉइंट पे अप्लाई करेंगे। So summation of moment equilibrium का थर्ड कंडीशन अप्लाई करेंगे, summation of moment at point A equal to zero. और समेशन करने के लिए हम यहाँ पे रूल ले लेंगे कि क्लॉकवाइज जाने वाले फोर्सेस प्लस। देखो यही रूल से सॉल्व करना है, ऐसा कंपलसरी नहीं है, आप चाहे तो एंटी क्लॉकवाइज फोर्सेस पॉजिटिव लेके भी सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट डिफरेंट दिया है, कुछ बुक्स में क्लॉकवाइज फोर्सेस पॉजिटिव दिए हैं तो कुछ बुक्स में एंटी क्लॉकवाइज फोर्सेस पॉजिटिव दिए हैं। वैसे आपके कॉलेज में आपके लेक्चरर आपको जो मेथड पढ़ा रहे हैं आपको उसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करना चाहिए, दोनों के थ्रू एक ही आंसर आता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो फिलहाल हम यहाँ पे क्लॉकवाइज जाने वाले फोर्सेस पॉजिटिव ऐसा लेके चलेंगे। ये हमने क्या लिखा है, समेशन ऑफ एम ए यानी summation of moment of all the forces at point A. इसका मतलब यहां पे जितने भी फोर्सेस हैं सभी फोर्सेस का moment at point A.
तो यहाँ पे टोटल या यहाँ पे कितने फोर्सेस है काउंट करो, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, ये सभी पांच फोर्सेस का मोमेंट एट पॉइंट ए। लेकिन मोमेंट का एक रूल है, रूल ऐसा है कि मोमेंट आप जो पॉइंट पे अप्लाई करेंगे वो पॉइंट से पास होने वाले सभी फोर्सेस जीरो। मोमेंट आपने ए पॉइंट पे अप्लाई किया है तो ए से पास होने वाले सभी फोर्सेस जीरो, तो ए से, ए से पास हो रहा है आर ए, तो आर ए हो जाएगा जीरो। इसका मतलब ये जो आर ए है ये मोमेंट की इक्वेशन में नहीं आएगा। ये जीरो क्यों हुआ? वो इसीलिए क्योंकि आर ए का distance with respect to point A zero है, डिस्टेंस जीरो है इसलिए उसका मोमेंट भी जीरो, क्योंकि मोमेंट का फार्मूला होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो अगर डिस्टेंस जीरो हो जाएगा तो मोमेंट भी जीरो हो जाएगा, इसलिए आर ए का moment zero, R A moment की इक्वेशन में नहीं आएगा। बाकी रिमेनिंग जितने भी फोर्सेस सेफ है वो सब मोमेंट की इक्वेशन में आएंगे। तो सभी को चेक करना पड़ेगा कि ए के रिस्पेक्ट में क्लॉकवाइज कौन है और एंटी क्लॉकवाइज कौन है। जो क्लॉकवाइज है वो पॉजिटिव लेंगे, जो एंटी क्लॉकवाइज है वो नेगेटिव लेंगे। तो ये जो सिक्स किलोन्यूटन है वो देखो ए पॉइंट के, ए पॉइंट के रिस्पेक्ट में ऐसा ऐसा क्लॉकवाइज है, देखो सिक्स किलोन्यूटन क्लॉकवाइज तो ये प्लस में लेंगे, ये थ्री किलोन्यूटन ये भी क्लॉकवाइज तो इसको भी हम प्लस में लेंगे, then ये फाइव किलोन्यूटन ये भी ए पॉइंट के रिस्पेक्ट में ऐसा क्लॉकवाइज तो इसको भी हम प्लस में लेंगे। ठीक है, तो चलो इक्वेशन बनाते हैं। तो सिक्स किलोन्यूटन प्लस में इनटू ए से लेके सिक्स तक का लेंथ, तो ये वन पॉइंट फाइव इंटू लेंथ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मोमेंट का फार्मूला अभी हमने आपको कहा था फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो ये फोर्स इंटू ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस सिक्स इंटू one point five, इसलिए हमने ऐसा लिखे। उसके बाद थ्री, थ्री हमने क्लॉकवाइज कहा था, इंटू ए से लेके थ्री तक का लेंथ, तो ये हो जाएगा थ्री मीटर, तो हम लिख लेंगे प्लस थ्री इंटू यहाँ पे थ्री। उसके बाद नेक्स्ट ये फाइव किलोन्यूटन ये भी क्लॉकवाइज इंटू ए से लेके फाइव तक का लेंथ, तो, तो ये हो जाएगा फाइव, तो क्लॉकवाइज में है इसलिए फाइव प्लस में इंटू लेंथ फाइव, ए से लेके फाइव तक का लेंथ। और अब बचा है last RB, RB upward जा रहा है, चेक करो कि वो ए पॉइंट के रिस्पेक्ट में क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, तो आरबी अपवर्ड जा रहा है तो वो ए पॉइंट के रिस्पेक्ट में ऐसा एंटी क्लॉकवाइज है। अगर ये एंटी क्लॉकवाइज है तो ये निगेटिव में आएगा, इंटू ए से लेके आरबी तक का लेंथ पूरा सेवन, तो ये हम यहां लिख लेंगे minus R B into seven equal to zero. ठीक है, ओके। अब आपको क्या करना है, देखो कैलकुलेटर में यहां से लेके यहां तक पुट करना है और देखते हैं इसका आंसर क्या आता है। तो ये हम यहां लिख लेंगे six into one point five plus nine plus twenty five, तो ये आंसर आ चुका है फोर्टी थ्री, और ये हम यहां लिख लेंगे forty three minus R B into seven equal to zero. अब ये फोर्टी थ्री को उधर शिफ्ट करो तो निगेटिव हो जाएगा, ठीक है, तो ये हम यहां लिख लेंगे minus R B into seven equal to minus of forty three. बस आपको क्या करना है, अब फोर्टी थ्री को सेवन से डिवाइड करना है, तो इसका आंसर आएगा यहाँ पे सिक्स पॉइंट वन फोर टू। ठीक है, माइनस माइनस कट जाएगा और आरबी का वैल्यू हमें मिल जाएगा सिक्स पॉइंट वन फोर टू, ये हम यहाँ लिख लेंगे किलो न्यूटन में। तो इस तरह से हमें क्या मिला, हमें आरबी का वैल्यू मिल गया 6.142 किलो न्यूटन। और अब ये वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में पुट करो क्योंकि हमें आर ए फाइंड आउट करना है, तो इक्वेशन नंबर वन हमारा अनसॉल्व था, तो चलो इक्वेशन नंबर वन में यहाँ पे पुट करते हैं, देखते हैं वन में पुट करने के बाद क्या होता है। तो यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन में लिखा है R A plus R B यानी plus six point one four two equal to right hand side में है फोर्टीन, इस तरह से। अब ये सिक्स पॉइंट वन फोर टू इधर जाके फोर्टीन में से सब्सट्रैक्ट हो जाएगा, सो आर ए का वैल्यू हमें फाइनली मिल जाएगा। तो ये, ये हम करेंगे तो इसका आंसर आ चुका है यहाँ पे सेवन पॉइंट एट फाइव सेवन, तो ये हम यहाँ लिख लेंगे seven point eight five seven kilo newton, ठीक है। तो ये हमें आरबी का वैल्यू, आर ए का वैल्यू भी मिल चुका है। इसका मतलब पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया। हमने आपको कहा था कि आ, इस टाइप के प्रॉब्लम सॉल्व करते समय आपको इसको स्टेप वाइज सॉल्व करना है। तो पहला स्टेप होता है to find the support reactions R A R B. तो हमने support reactions R A R B find out कर लिए। ये है आर ए और ये है आर बी। ये जो आर ए आर बी का वैल्यू है ये हम यहाँ साइड में लिख के रखते हैं, जो हमें मिला है आर ए का वैल्यू हमें मिला है seven point eight five, seven point eight five seven kilo newton और आर बी का वैल्यू हमें मिला है that is six point one four two kilo newton. तो ये पहला स्टेप यहाँ पे सॉल्व हो गया। चलो अब सेकंड स्टेप की तरफ चलते हैं। सेकंड स्टेप होता है एस एफ कैलकुलेशन। उम्मीद करते हैं कि ये पहला स्टेप आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा। तो ये देखिए हमने यहाँ लिख लिया है एस एफ कैलकुलेशन। तो चलो अब एस एफ कैलकुलेशन करते हैं, लेकिन उसके लिए उसका डेफिनेशन पहले आपको बता देते हैं। तो डेफिनेशन ये है कि shear force at any cross section of the beam is the algebraic sum of all the vertical forces either on the left side of the section और to the right side of the section. ये उसका डेफिनेशन होता है, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है, देखो जो हमने डेफिनेशन अभी बताए थे वो थ्योरेटिकल डेफिनेशन है, बुक में ऐसा लिखा है। लेकिन अब इसको कैसे यहाँ पे एस एफ कैलकुलेशन करते हैं, कैसे ये डेफिनेशन का मतलब होता है, चलो यहाँ पे आप समझते हैं। सबसे पहले तो देखो ये जो एफबीडी हमने बनाए थे फ्री बॉडी डायग्राम, इसका काम तो वैसे हो गया है, इसको हम बाद में इरेज करेंगे, छोटा सा एक काम रह गया है वो हम आपको यहाँ बता देंगे। लेकिन आपको जो एसएफ कैलकुलेशन है वो इसको देख के करना है। देखो ये जो डायग्राम है इसको देख के आपको एसएफ कैलकुलेशन करना है। आरए का वैल्यू हमें पता है, फाइंड आउट किए थे, आरबी का वैल्यू भी हमें पता है, फाइंड आउट किए थे। तो हम क्या करेंगे, एसएफ कैलकुलेशन करने के लिए आपको पर्टिकुलर सेक्शन यहाँ पे अप्लाई यहाँ पे करना होता है। देखो ए और सी, ए और सी के बीच में यूडीएल दिया है तो यहां पे कोई सेक्शन मत करना। सी और डी के बीच में एक यहां पे सेक्शन ले लेना, डी और बी के बीच में भी एक यहां पे सेक्शन ले लेना, ठीक है। तो चलो सबसे पहले यहां पे ये यूडीएल के लिए हम यहां पे सॉल्व करेंगे। तो ऐसे में देखो जब कभी भी आप यूडीएल के लिए सॉल्व करते हैं तो यूडीएल के लेफ्ट कॉर्नर और राइट कॉर्नर दोनों पे आपको एसएफ निकालना है, और ये निकालना बहुत आसान है। देखो आपको क्या करना है, एसएफ एट ए निकालना है और एसएफ एट सी निकालना है। क्या कहा, एसएफ एट ए, तो हम यहां पे ऐसा लिख लेंगे SF यानी shear force SF at A, तो ये क्या हो जाएगा, देखो ए पॉइंट पे क्या फोर्स है, आर ए, ठीक है, ए, ए पॉइंट पे आर ए है और ये वर्टिकली अपवर्ड जा रहा है। अगर ये वर्टिकली अपवर्ड जा रहा है तो आर ए का वैल्यू है 7.857 और ये पॉजिटिव में है, तो एस एफ एट ए तो ये रहेगा that is seven point that is eight five seven, ठीक है, और ये हम यहां लिख लेंगे किलो न्यूटन में और ये प्लस में रहेगा क्योंकि आर ए का वैल्यू यहां प्लस में है इसलिए हमने वो प्लस में ले लिए S F at A 7.857 kilo newton. अब आपको यूडीएल के दूसरे कॉर्नर पे चेक करना है। देखो यूडीएल का जो दूसरा कॉर्नर है वो है पॉइंट सी, यहां पे आपको एसएफ निकालना है, तो ये हम यहां लिख लेंगे एसएफ एट पॉइंट सी। देखो एसएफ एट सी लिखो या एसएफ एट पॉइंट सी लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो एसएफ एट सी, देखो सी पॉइंट पे एसएफ क्या होगा, तो ऐसे में आपको क्या करना है, जरा ध्यान से देखो, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं, अलग-अलग मेथड यूज करते हैं, कोई भी मेथड यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आसान मेथड आपको बता रहे हैं। आपको सिर्फ क्या करना है, S F at C, C पे अगर आपको एस एफ निकालना है तो क्या करो, ये जो आर ए आपको जो मिला है, आर ए का वैल्यू जो आपको मिला है, इसमें से ये जो यूडीएल का पॉइंट लोड है उसको सब्सट्रैक्ट करो। यूडीएल को जब हमने पॉइंट लोड में कन्वर्ट किए थे ना, तो उसको कन्वर्ट करने के बाद उसका आंसर क्या आया था, 6 किलो न्यूटन आया था, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये आर ए के वैल्यू में से इसका जो पॉइंट लोड है 6 किलो न्यूटन, इसको माइनस करना है। तो ये हम ऐसा लिखेंगे, that is 7.857 minus यहां पे 6 कर लो, ठीक है, क्योंकि जो यूडीएल का पॉइंट लोड था वो है 6 किलो न्यूटन, तो 7.857 माइनस 6, तो ये आएगा that is, uh, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 1.857 किलो न्यूटन। तो जाहिर सी बात है S F at A and S F at C दोनों हमने यहाँ पे फाइंड आउट कर लिए हैं। एस एफ एट ए वो इतना है, एस एफ एट सी वो हमने इतना निकाला है 1.857। ये समझ में आया क्या आपको? यूडीएल के लिए जब कभी भी आप सॉल्व करते हैं तो यूडीएल के एक कॉर्नर पे और दूसरे कॉर्नर पे, दोनों कॉर्नर पे आपको हमेशा एसएफ निकालना है। एक कॉर्नर पे एसएफ उतना रहेगा जितना यहाँ पे आरए का फोर्स है, ठीक है, और दूसरे कॉर्नर पे एसएफ निकालते समय ये जो पहला आरए है, आरए माइनस यूडीएल का पॉइंट लोड कर लो, ठीक है, तो जो आंसर आएगा वो दूसरे कॉर्नर पे एसएफ हो जाएगा। ये सिर्फ आपको यूडीएल के लिए करना है, ठीक है। और अब इसके बाद हमें इधर के लिए एसएफ निकालना है, तो आपको अब एसएफ सीडी के बीच में निकालना है और डीबी के बीच में निकालना है। इसका मतलब SF between C and D, SF between D and B, और इसके लिए आपको यहां पे सेक्शन ले लेना पड़ेगा। तो चलो अब हम यहां पे लिखेंगे SF, SF between, SF between C and D, S F between C and D. तो सी एंड डी के बीच में एस एफ क्या होगा, देखो यहाँ पे सी और डी के बीच में एस एफ निकालना है तो उसके लिए यहाँ पे बीच में एक सेक्शन ले लो। देखो सी और डी के बीच में एक सेक्शन हम ले लेंगे। ये सेक्शन को आप नाम दे दो, जैसे हमने नाम दे दिए एक्स एक्स। सेक्शन का नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब आपको क्या करना है, ये सेक्शन के लेफ्ट साइड में, ये सेक्शन के लेफ्ट साइड में जितने भी फोर्सेस है, वह जितने भी वर्टिकल फोर्सेस है उनका समेशन करना है, या ये सेक्शन के राइट साइड में जितने भी वर्टिकल फोर्सेस है उनका समेशन करना है। चॉइस आपकी है, या तो लेफ्ट साइड के सभी वर्टिकल फोर्सेस का समेशन करो या तो राइट साइड के सभी वर्टिकल फोर्सेस का समेशन करो। लेकिन समेशन करते समय एक छोटा सा रूल है। रूल क्या है वो समझ लो। रूल ऐसा है कि सेक्शन के, देखो जैसे मान लो कोई सेक्शन है, जैसे हमने सीडी यहाँ पे लिया है, ठीक है ना, वहां पे सीडी और सीडी के बीच में हमने यहाँ पे सेक्शन दिया है एक्स एक्स। तो रूल ये है कि ये सेक्शन के लेफ्ट साइड से जो फोर्स वर्टिकली ऊपर जा रहा है और राइट साइड से जो फोर्स वर्टिकली डाउनवर्ड जा रहा है उसको आपको पॉजिटिव में ले, लेना है, ठीक है। ये आपको पॉजिटिव में लेना है, ये आपको ध्यान में रखना है। सेक्शन के लेफ्ट साइड से वर्टिकली अपवर्ड जाने वाला और सेक्शन के राइट साइड से वर्टिकली डाउनवर्ड जाने वाला, दोनों फोर्सेस आपको पॉजिटिव लेना है। इसको पॉजिटिव शियर ऐसा कहते हैं, ठीक है। और दूसरा रूल ये है कि सेक्शन के, देखो फिर से हम यहाँ पे सेक्शन दे देते हैं एक्स एक्स, तो ये डी और ये सी। तो दूसरा रूल ये है कि सेक्शन के लेफ्ट साइड से डाउनवर्ड जाने वाला और सेक्शन के राइट साइड से अपवर्ड जाने वाला, ये दोनों फोर्सेस को आपको निगेटिव में ले लेना है, ठीक है। इसको कहते हैं निगेटिव शेयर। यह है पॉजिटिव शेयर, यह है निगेटिव शेयर। पॉजिटिव शेयर में सेक्शन के लेफ्ट साइड में अपवर्ड, राइट साइड में डाउनवर्ड, और निगेटिव शेयर में सेक्शन के लेफ्ट साइड से डाउनवर्ड और सेक्शन के राइट साइड से अपवर्ड। ये आपको रूल ध्यान में रखना है जब कभी भी आप एसएफ कैलकुलेशन करेंगे तब। तो चलो यहाँ पे एसएफ कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सेक्शन के चलो लेफ्ट साइड में जितने भी वर्टिकल फोर्सेस है उनका समेशन यहाँ पे कर लेते हैं। तो सेक्शन के लेफ्ट साइड में कितने वर्टिकल फोर्सेस है, तो एक काम करते हैं, यहाँ पे जैसा हमने सेक्शन लिया है बिल्कुल वैसा ही सेक्शन यहाँ पे भी हम ले लेंगे। देखो ये हमने सेक्शन ले लिया है, एक्स एक्स हमने उसको नाम दिया है। देखो ये सेक्शन के लेफ्ट साइड में यहाँ पे कितने फोर्सेस दिख रहे हैं, तीन फोर्सेस है, ये एक, ये दो, ये तीन। देखो ये एक, इसका एक पॉइंट लोड रहेगा, ये देखो, इसलिए हमने ये डायग्राम रखा है क्योंकि हमें पता है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज होंगे कि ये सिक्स किलोन्यूटन कहां से आया। तो ये सिक्स किलोन्यूटन आपको दिख रहा है जो कि हमने यूडीएल का पॉइंट लोड यहाँ पे फाइंड आउट किए थे। तो ये सेक्शन के लेफ्ट साइड में तीन फोर्सेस है, ये एक, इसका पॉइंट लोड और ये ये एक और, मतलब टोटल हो गए तीन, एक दो तीन, ठीक है। तो इनका समेशन करना है। तो ये सेक्शन के लेफ्ट साइड वाले ये ऊपर जा रहा है, मतलब ये पॉजिटिव में, ये लेफ्ट साइड से ये दोनों नीचे जा रहे हैं, इसका मतलब ये दोनों निगेटिव में आएंगे। देखो रूल, सेक्शन के लेफ्ट साइड से ऊपर जाने वाला पॉजिटिव और लेफ्ट साइड में नीचे जाने वाला निगेटिव, ठीक है। तो ये पॉजिटिव, ये दोनों निगेटिव निगेटिव, तो इक्वेशन कुछ ऐसा हम लिख लेंगे। ये जाएगा ऊपर, आर ए का वैल्यू पॉजिटिव, आर ए का वैल्यू हम यहां लिख लेंगे 7.857 पॉजिटिव में, और ये 6 और 3 दोनों निगेटिव में, माइनस सिक्स माइनस थ्री, तो इसका क्या आंसर आता है, चलो इसको कैलकुलेट करेंगे तो Seven point eight five seven minus of nine, तो ये आ चुका है माइनस में 1.143, तो हम यहां लिख लेंगे माइनस में 1.143 किलो न्यूटन। तो ये हमने S F between C and D find out कर लिए और उसके लिए हमने लेफ्ट साइड के सभी फोर्सेस का समेशन किए। आप चाहे तो राइट साइड के सभी फोर्सेस का समेशन कर सकते हैं, उसके थ्रू भी वही आंसर आता है। चलो आपको वो भी बता देते हैं। और देखो हमने यहाँ पे और लिख लेंगे, ठीक है, दोनों तरीके आपको बता देते हैं ताकि आप एग्जाम में दोनों में से कोई भी एक मेथड यहाँ पे अप्लाई करो। तो देखो S F between C and D, हम क्या करेंगे अब राइट साइड के सभी फोर्सेस का समेशन करेंगे। तो राइट साइड से ये डाउनवर्ड जा रहा है, ये अपवर्ड जा रहा है, तो ये डाउनवर्ड जा रहा है तो ये प्लस में आएगा, ये अपवर्ड जा रहा है तो ये निगेटिव में आएगा। देखो रूल, सेक्शन के राइट साइड से डाउनवर्ड जाने वाला पॉजिटिव और राइट साइड से अपवर्ड जाने वाला निगेटिव, ठीक है। तो हम यहां लिख लेंगे फाइव, यहाँ पे माइनस आरबी का वैल्यू, ये फाइव प्लस में माइनस आरबी का वैल्यू six point one four two, six point one four two, देखो फाइव माइनस 6.142, तो इसका आंसर आएगा यहाँ पे माइनस में 1.142 किलो न्यूटन। देखो अप्रोक्सीमेट होता है, ये 1.143 था, ये 1.142 रहेगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप चाहे तो कैलकुलेशंस कैलकुलेटर में चेक कर सकते हैं, हम फिर भी चेक कर लेते हैं, हमें पता है वही आने वाला है, तो ये हमने फिर भी चेक कर लिए, बिल्कुल सही आंसर है। तो ये माइनस में आया है, ठीक है। तो ये दोनों लगभग लगभग सेम ही है। तो ये हो गया S F between C and D. और अब निकालते हैं S F between D and B. तो चलो एस एफ निकालते हैं, लेकिन उसके लिए वहां पे एक और सेक्शन ले लेना पड़ेगा, डी और बी के बीच में सेक्शन लेंगे। तो देखो यहां पे हम सेक्शन लेंगे, ये सेक्शन को हम नाम देंगे, चलो सेक्शन वाई वाई, ठीक है। उसी टाइप का सेक्शन यहां पे भी ले लेंगे ताकि आपको समझने में आसानी हो, ठीक है। आप चाहे तो वहां से समझो या फिर यहां से समझो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो सेक्शन तो हमने ले लिए, अब आपको यहां पे बीच में लिखना पड़ेगा, तो ये हम यहां लिख लेंगे S F, S F between क्या है D and B, S F between D and B. तो आपको अब एस एफ निकालने के लिए क्या करना है, या तो सेक्शन वाई वाई के लेफ्ट साइड के सभी वर्टिकल फोर्सेस का समेशन करो, या तो सेक्शन के राइट साइड के सभी वर्टिकल फोर्सेस का समेशन करो, चॉइस आपकी है। देखो सेक्शन के लेफ्ट साइड में यहाँ पे कितने फोर्सेस हैं, सेक्शन वाई वाई के लेफ्ट साइड में एक, इसका एक दो, ये तीन, ये चार। सेक्शन वाई वाई के लेफ्ट साइड में चार वर्टिकल फोर्सेस है। देखो यहां पे भी आप समझ सकते हैं, ये एक दो तीन चार फोर्सेस है सेक्शन वाई वाई के लेफ्ट साइड में। तो चारों का समेशन करो, तो चारों का समेशन करेंगे तो रूल आपको पता है, सेक्शन के लेफ्ट साइड में जो ऊपर जाएगा वो प्लस, जो नीचे आएगा वो माइनस, ठीक है। तो रूल के अकॉर्डिंग हम चलेंगे, आर ए प्लस में आएगा और ये तीनों के तीनों माइनस में आएंगे। तो आर ए हम लिख लेंगे seven point eight five seven minus six minus three minus five. तो इसको अब यहां पे सब्सट्रैक्ट करना है, तो seven point eight five seven माइनस ये नाइन और ये फोर्टीन, माइनस फोर्टीन करेंगे तो इसका आंसर आएगा सिक्स पॉइंट वन फोर थ्री, ठीक है। तो ये आंसर आ चुका है, ये निगेटिव में आएगा six point one four three kilo newton. तो ये इस तरह से हमने S F between D B यहाँ पे फाइंड आउट कर लिए हैं और हमने उसके लिए लेफ्ट साइड के सभी फोर्सेस का समेशन किया है। चलो अब दूसरा ऑप्शन बताते थे, आप चाहे तो राइट साइड के सभी फोर्सेस का भी समेशन कर सकते हैं, आंसर उसके थ्रू भी वही आएगा। और देखो और में अब राइट साइड में सेक्शन वाई वाई के राइट साइड में कितने फोर्सेस है चेक करो। सेक्शन वाई वाई के राइट साइड में सिर्फ एक ही फोर्स है आरबी, इसका मतलब वो एक ही फोर्स आएगा, ठीक है, और वो अपवर्ड जा रहा है तो अपवर्ड जा रहा है तो ये निगेटिव में आएगा रूल के अकॉर्डिंग, ठीक है, क्योंकि सेक्शन के राइट साइड में जो अपवर्ड जाता है वो यहाँ पे माइनस में आता है, और आरबी का वैल्यू है 6.142, तो ये हम यहाँ लिख लेंगे डायरेक्टली निगेटिव में 6.142 किलो न्यूटन। तो इस तरह से हमने एसएफ कैलकुलेशन पूरी तरह से कर लिया है। एसएफ एट पॉइंट ए इतना है, एसएफ एट पॉइंट सी इतना है, ये यूडीएल हो, होने के वजह से at point A and C निकाले हैं। Then SF between C and D इतना है, SF between D and B इतना है। और अब इसका यूज करके हम आसानी से SFD बना सकते हैं। तो चलो अब हम SFD बनाते हैं ठीक इसके नीचे में। तो ये देखिए हमने SFD ड्रॉ करने के लिए यहां से सभी वर्टिकल लाइंस ड्रॉ कर लिए हैं सभी पॉइंट से, और अब हम यहां SFD बनाएंगे। SFD का जो बेस है वो बेस लाइन का लेंथ उतना ही रहेगा जितना बीम का स्पैन है। तो ये बीम का स्पैन क्या है, स्पैन है सेवन मीटर का। तो जो SFD बनाओगे, SFD का जो स्पैन है, SFD का जो बेस लाइन है वो भी सेवन मीटर ही रहेगा। तो हम ये पहले बेस लाइन यहां बना लेते हैं, ठीक है। और SFD और BMD का जो बेस लाइन है वो सब कुछ डिपेंड करता है बीम के ऊपर कि बीम का स्पैन क्या दिया है। जो बीम का स्पैन होता है वही बेस लाइन SFD का भी बनता है और BMD का भी बनता है। तो फिलहाल हमने ये SFD के लिए यहाँ पे बेस लाइन बना लिए हैं, और अब यहाँ पे सभी पॉइंट्स जो है वो जो हमने फाइंड आउट किए हैं सभी को हम यहाँ मार्क कर लेते हैं। सबसे पहले ए और पॉइंट ए और बी हम पहले मार्क करेंगे। देखो यहाँ पे है पॉइंट ए और यहाँ पे है पॉइंट बी, ठीक है। और अब यहाँ पे जो वैल्यूज है वो हमने एसएफ कैलकुलेशंस में क्या फाइंड आउट किए हैं चेक करो। तो एसएफ कैलकुलेशन में सबसे पहले एसएफ एट ए, देखो एसएफ एट ए क्या फाइंड आउट किए 7.857 और ये पॉजिटिव में है। हमेशा ध्यान में रखो पॉजिटिव जो वैल्यूज है वो आपको बेस लाइन के ऊपर शो करना है और नेगेटिव वैल्यू आपको बेस लाइन के नीचे शो करना है, ठीक है। तो ये देखिए बेस लाइन, बेस लाइन के ऊपर हम शो करेंगे 7.857। तो 7.857 हम यहां से देखो ए पॉइंट पे है ना, तो ए से ऊपर हम यहां ले लेंगे 7.857, यहां हमने ले लिए, देखो यहां पे पॉइंट ले लिए 7.857 का, ठीक है, यहां पे ओके। एसएफ एट ए 7.857 यहां पे ओके। और अब इसके बाद देखो एसएफ एट सी क्या है, ये है पॉजिटिव में 1.857, ये भी वैल्यू पॉजिटिव में है, इसका मतलब ये बेस लाइन के ऊपर बनेगा 1.857, ठीक है। एस एफ एट सी, तो देखो सी पॉइंट पे एस एफ एट सी 1.857, तो थोड़ा सा ऊपर बनाते हैं। तो ये देखिए ये हमने यहाँ पॉइंट दे दिए। ओके, यहाँ पे वैल्यूज क्या क्या थी वो आपको लिखना चाहिए, तो वैल्यूज हम यहाँ लिख लेंगे, that is 7.857 kilo newton, ठीक है। और यहाँ पे क्या वैल्यू है, तो यहाँ पे है that is 1.857, ऐसी वैल्यू है किलो न्यूटन। ओके, और अब ये आप किसके लिए सॉल्व कर रहे हैं ये आप चेक करो, तो ये आप यूडीएल के लिए सॉल्व कर रहे हैं। देखो ये एक यूडीएल है, हमेशा ध्यान में रखो जब कभी भी आप यूडीएल के लिए सॉल्व करते हैं तो यूडीएल का जो SFD है वो लीनियर बनता है, ठीक है। वो लीनियर यानी वन डिग्री कर्व पे बनता है, लीनियर यानी ही वन डिग्री कर्व होता है, जो कि एक इंक्लाइंड लाइन रहेगा, एक ट्रायंगल समान वो बनेगा। तो चलो वो हम यहां बनाते हैं। तो आपको बस क्या करना है, इन दोनों को सीधा ज्वाइन करना है। देखो ये हम इसको ज्वाइन कर देंगे, ये एक लीनियर कर्व है, इसको वन डिग्री कर्व ऐसा कहेंगे तो भी चलता है। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए यहां से लेके यहां तक 7.857, then ये 1.857 प्लस में है, इसलिए बेस लाइन के ऊपर, ठीक है। S F at A and S F at C हो गया। अब देखो S F between C and D, S F between C and D, देखो सी एंड डी के बीच में कोई लोड है क्या? सी एंड डी के बीच में कोई लोड नहीं है, इसका मतलब उनके बीच में जो SFD है वो एक कांस्टेंट, वो एक कांस्टेंट कर्व रहेगा, यानी जीरो डिग्री कर्व रहेगा, यानी एक स्ट्रेट लाइन रहेगा, ठीक है, parallel to the base line. तो वो हम यहां पे शो करेंगे। तो क्या है एस एफ बिटवीन यहां पे सी एंड डी, देखो वैल्यू है minus one point one four three, यहां पे माइनस में है, S F between C and D minus में है, इसका मतलब वो बेस लाइन के नीचे बनेगा, ठीक है। तो ये देखो सी एंड डी के बीच में, यहां से बेस लाइन के नीचे 1.143, तो ये हमने यहां पे बेस लाइन के नीचे ले लिए 1.143 का के लिए एक पॉइंट ले लिए, ओके। और अब आ, ये जो है ये कांस्टेंट रहेगा सी और डी के बीच में, तो देखो ये सी और डी के बीच में ये कांस्टेंट रहेगा यहां तक, ठीक है। बेस लाइन के थोड़ा सा हमने नीचे शो किया है, तो ये पॉइंट मार्क किए तो इनको हम ज्वाइन कर लेंगे। देखो ज्वाइन करते हुए चलेंगे, ये कांस्टेंट रहेगा यहाँ पे जीरो डिग्री कर्व, तो ये देखिए ये हमने कांस्टेंट बना दिए, जीरो डिग्री कर्व यहां तक ला लिए, ठीक है। S F between C and D हो गया। और अब है S F between S F between that is D and B, तो S F between D and B क्या है, माइनस में 6.143 माइनस है, इसका मतलब वो बेस लाइन के नीचे बनेगा, 6.143 है। तो ये देखिए यहां से 6.143 आप नीचे जाएंगे तो यहां तक ये ठीक रहेगा, ओके, इस तरह से। और देखो डी और बी के बीच में कोई भी लोड नहीं है, इसका मतलब वो भी एक कांस्टेंट, यहाँ पे एक कांस्टेंट कर्व यानी जीरो डिग्री कर्व बनेगा, जो कि एक लाइन बनेगी, ठीक है। तो ये यहां से लेके यहां तक कांस्टेंट रहेगा, ये देखिए यहां तक, और इसका वैल्यू वैल्यू हम यहाँ लिख लेंगे, इसके पहले का वैल्यू हमने लिखना था तो ये हम यहाँ लिख लेंगे वन पॉइंट, यहाँ पे आ, क्या था one point one four three kilo newton, और ये हमने फाइंड आउट किए हैं, ये six point one four three kilo newton find out किए हैं। देखो ये पॉइंट्स हमने यहाँ मार्क किए हैं और अब बस इनको ज्वाइन करना है। तो चलो अब इनको ज्वाइन करेंगे और ये constant that is zero degree curve है, तो ये देखिए ये हम इस तरह से ये कंप्लीट कर लेंगे, ऐसा ये ऐसे नीचे रेक्टेंगल्स यहाँ पे बन जाएंगे। ये देखिए इस तरह से ये हमने SFD के लिए सभी पॉइंट्स मार्क किए हैं और SFD हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। इसके अंदर थोड़ा सा हैचिंग लाइंस ड्रॉ कर लेते हैं ताकि ये कंप्लीट हो जाए। तो ये देखिए हमने इसको शेडेड कर लिया है और इस तरह से ये SFD यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। चलो चेक करके देखते हैं। देखो SF at A positive में है, तो ये देखिए SF at A positive में seven point eight five seven, SF at C यहाँ पे पॉजिटिव में है one point eight five seven, तो देखो SF at C यहाँ पे, यहाँ पे प्लस में है, ठीक है, one point seven यहाँ पे प्लस में है। Then SF between C and D जो है ये निगेटिव में है, तो देखो सी और डी के बीच में जो है यहाँ पे निगेटिव में जीरो डिग्री कर्व यानी कांस्टेंट यहाँ पे है। उसके बाद SF between D and B देखो ये भी निगेटिव में है minus six point one four three, तो ये बेस लाइन के नीचे बनेगा, तो ये देखो ये भी है यहाँ पे constant that is zero degree curve negative में बेस लाइन के नीचे सिक्स पॉइंट वन फोर थ्री। उम्मीद करते हैं कि ये SFD ये आपको पूरी तरह से समझ में आया होगा। SF calculation का यूज करके हमने SFD बना लिए और अब रह गया BMD। तो चलो हम BMD बनाएंगे, लेकिन BMD जो है वो इसके नीचे ड्रॉ करना होता है। BMD के लिए आपको BM calculation लगेगा, जैसा हमने आपको स्टार्टिंग में कहा था। हमने ये पहला स्टेप कर लिए, then ये सेकंड स्टेप भी कर लिए। अब चलो थर्ड स्टेप जो कि है BM calculation. तो ये देखिए हमने यहां लिख लिया है BM calculations. तो चलो अब यहां BM calculation करते हैं, लेकिन उसके लिए उसका डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए। तो डेफिनेशन ये है कि bending moment at any cross section of the beam is the algebraic sum of moment of all the forces either on the right side of the beam और to the left side of the beam. ये उसका डेफिनेशन है। इस, अब इसका क्या मतलब है, चलो हम यहां पे आपको BM calculation करा के बताते हैं, उससे आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको मोमेंट आना चाहिए, क्योंकि मोमेंट का कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर है तो ही आप BM calculations कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें इनडायरेक्टली क्या करना है, यहां पे सभी पॉइंट्स पे मोमेंट ले लेना है। मोमेंट ए पॉइंट पे लो, मोमेंट सी पॉइंट पे लो, मोमेंट डी पॉइंट पे लो और मोमेंट बी पॉइंट पे लो। सभी पॉइंट्स पे मोमेंट लो और उसका क्या आंसर आता है वो आपको यहां निकालना है। तो ये एक सिंपली सपोर्टेड बीम है, तो सिंपली सपोर्टेड बीम में ए पॉइंट पे सपोर्ट है, सपोर्ट रिएक्शन है आर ए और बी पॉइंट पे सपोर्ट रिएक्शन है आर बी। हमेशा ध्यान में रखो, सिंपली सपोर्टेड बीम में ए पॉइंट पे और बी पॉइंट पे बीएम कैलकुलेशन जीरो आता है। ए पॉइंट पे बीएम जीरो हो जाएगा और बी पॉइंट पे भी बीएम जीरो हो जाएगा। बस आपको सी और डी पे फाइंड आउट करना है। वैसे हम आपको ये दूसरे तरीके से भी बता देते हैं, चलो यहां पे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बीएम, बीएम एट ए, देखो ठीक है, बीएम एट ए हमने आपको क्या कहा, बीएम एट ए क्या आएगा, जीरो आएगा, तो हम यहाँ सीधा सीधा जीरो लिखते हैं। ठीक है, लेकिन ये जो जीरो है वो हमने ए पॉइंट पे ले लिए। ए पॉइंट पे क्या फोर्स एक्ट हो रहा है, ए पॉइंट पे आर ए एक्ट हो रहा है, लेकिन ये जीरो है या नहीं ये चेक करने के लिए आपके पास दूसरा तरीका भी है। आप क्या क्या कर सकते हैं, ए के राइट साइड में जितने भी फोर्सेस है सभी फोर्सेस के मोमेंट का समेशन करो और चेक करो कि जीरो आता है कि नहीं, आपको पता चल जाएगा। ए पॉइंट पे आर ए एक्ट हो रहा है तो आर ए ए पॉइंट पे एक्ट हो रहा है, इसका distance with respect to point A zero है, इसलिए उसका मोमेंट भी जीरो। चलो इसको दूसरे तरह से चेक करते हैं और ठीक है, दोनों ऑप्शंस आपके पास होना चाहिए। तो BM at A find out कर रहे हैं तो ए के राइट साइड में जितने भी फोर्सेस है उनके मोमेंट का समेशन। तो ए के राइट साइड में यहाँ पे यहाँ पे कितने फोर्सेस है, तो ए के राइट साइड में टोटल चार फोर्सेस हो जाएंगे, ये एक, ये दो, ये तीन और ये यूडीएल का जो पॉइंट लोड है वो। आप कहेंगे यूडीएल का पॉइंट लोड बिल्कुल आएगा, वो इसके पहले एसएफ के टाइम पे भी आया था, बीएम के टाइम पे भी आएगा। ठीक है, यूडीएल का पॉइंट लोड देखो, हमने जो स्टार्टिंग में जो एफबीडी ड्रॉ किए थे ना, फ्री बॉडी डायग्राम, वो तो हमने यहाँ पे इरेज कर दिए, लेकिन याद रखना कि यूडीएल का पॉइंट लोड रहेगा कितना, सिक्स किलो न्यूटन का, और वो बेस के बीच में था, that is three metre के बीच में वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव ऐसा था। ठीक है ना। तो चलो यहाँ पे बीएम कैलकुलेशन करेंगे। BM at A right side के सभी फोर्सेस का हम यहाँ पे समेशन करेंगे। तो रूल क्या है, रूल इसके लिए ऐसा है कि देखो यहाँ पे आपको रूल बता देते हैं। रूल ऐसा है कि जो पॉइंट पे आप मोमेंट अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लेफ्ट साइड में जो फोर्स क्लॉकवाइज है या उसके राइट साइड से जो फोर्स एंटी क्लॉकवाइज है वो आपको पॉजिटिव में लेना है। ठीक है, उसी के उसी तरह से अगर जो पॉइंट पे आप मोमेंट अप्लाई कर रहे हैं उसके लेफ्ट साइड में अगर कोई फोर्स एंटी क्लॉकवाइज है और उसके राइट साइड में कोई फोर्स क्लॉकवाइज है तो उनको आपको निगेटिव में लेना है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो चलो यहाँ पे हम यही रूल्स का अप्लाई करने वाले हैं। तो देखो ये ए पॉइंट के राइट साइड में सभी फोर्सेस हैं, तो ए के राइट साइड के सभी फोर्सेस का मोमेंट हम यहाँ पे लेंगे। तो ए के राइट साइड में यहाँ पे पॉइंट लोड ये ए के रिस्पेक्ट में ऐसा क्लॉकवाइज रहेगा। ठीक है, अगर ये ए के रिस्पेक्ट में क्लॉकवाइज रहेगा मतलब यहाँ पे रूल लगेगा ये वाला। ठीक है, क्योंकि ये देखो जहां पे आप मोमेंट ले रहे हैं उसके राइट साइड में क्लॉकवाइज है तो वो माइनस में आएगा, इसका मतलब ये पॉइंट लोड जो है वो माइनस में आएगा। ये थ्री किलोन्यूटन ये भी क्लॉकवाइज रहेगा तो ये भी माइनस में आएगा, फाइव किलोन्यूटन ये भी क्लॉकवाइज है तो ये भी माइनस में आएगा। लेकिन ये आरबी जो कि है ए पॉइंट के रिस्पेक्ट में यहाँ पे ये एंटी क्लॉकवाइज रहेगा। देखो अगर वो एंटी क्लॉकवाइज है तो जो पॉइंट पे मोमेंट अप्लाई कर रहे हैं उसके राइट साइड में अगर कोई फोर्स एंटी क्लॉकवाइज में है तो वो पॉजिटिव में आएगा। ठीक है, तो चलो वो हम यहाँ लिखेंगे, तो देखते हैं ये क्या आएगा। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे Just a minute, equal to, तो आ, इसका पॉइंट लोड क्या था, सिक्स किलो न्यूटन, तो हम लिख लेंगे सिक्स इंटू ए से लेके ये पॉइंट लोड तक का लेंथ, तो ये बेस बाय टू में एक्ट हुआ था वन पॉइंट फाइव, तो हम लिख लेंगे वन पॉइंट फाइव, ठीक है। लेकिन ये जो है ये क्लॉकवाइज था, तो क्लॉकवाइज है तो ये निगेटिव में आएगा, तो ये हम यहाँ लिख लेंगे निगेटिव में, ओके। उसके बाद थ्री, ये निगेटिव में हमने पहले ही चेक कर लिया, माइनस थ्री इंटू ए से लेके थ्री तक का लेंथ थ्री, then ये फाइव, ये भी निगेटिव में, माइनस फाइव इंटू ए से लेके फाइव तक का लेंथ, तो ये हो गया फाइव। Then ये आरबी, आरबी जो है वो एंटी क्लॉकवाइज है, इसका मतलब रूल के अकॉर्डिंग वो पॉजिटिव में आएगा। आरबी का वैल्यू six point one four two into A से लेके आरबी तक का लेंथ, तो ये सेवन इक्वल टू ये जीरो आएगा। आप चाहे तो चेक करो, आंसर ये हंड्रेड परसेंट जीरो ही आएगा, ठीक है। एग्जाम में आपने सिर्फ ये एक स्टेप लिखे तो भी चलता, ये लिखने की जरूरत नहीं है। ये सिर्फ हमने आपको समझाने के लिए बताया कि आप एग्जाम में चाहे तो ऐसा लिखो या ऐसा लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। और अब इसके बाद बी एम एट सी निकालेंगे हम, तो ये हम सेकंड लिख लेंगे, आ, सी नहीं सॉरी ए के बाद हम सीधा बी बताएंगे जहां पे आपको जीरो आ रहा था, तो ये हम यहां लिख लेंगे बी एम एट बी, तो ये भी जीरो आएगा, ठीक है। ये जो आप कैलकुलेशन करोगे ना, जब आप इसको कैलसी में सॉल्व करोगे तो इसका अप्रोक्सीमेटली जीरो आता है, एग्जैक्टली जीरो नहीं आएगा। जब आप सॉल्व करोगे तो zero point zero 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 three या zero point zero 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 six ऐसा आएगा, इसका मतलब वो इनडायरेक्टली जीरो ही है, ठीक है। आप उसको डायरेक्टली जीरो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो बी एम एट बी, देखो बी पॉइंट पे भी बी एम जो है वो जीरो रहेगा, लेकिन अगर आपने ओनली बी लिए तो, लेकिन अगर आपने बी के लेफ्ट साइड में जितने फोर्सेस है उनके मोमेंट का अगर आपने अगर आपने समेशन किए तो भी जीरो आता है। चलो वो भी आपको यहां बता देते हैं दूसरा तरीका और, ठीक है, दोनों जो मेथड है वो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। तो बी के लेफ्ट साइड में यहाँ पे कितने फोर्सेस है, तो बी के लेफ्ट साइड में यहाँ पे फिर से चार फोर्सेस रहेंगे, आर ए, ये यूडीएल का एक पॉइंट लोड, ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ठीक है। और ये बी के लेफ्ट साइड में है, तो लेफ्ट साइड में ये आ, ये एंटी क्लॉकवाइज रहेगा, ये भी एंटी क्लॉकवाइज रहेगा, ठीक है, ये भी एंटी क्लॉकवाइज रहेगा। तो लेफ्ट साइड में जो एंटी क्लॉकवाइज होते हैं उसका क्या रूल है, देखो रूल हमने यहां बताया है, ये जहां पे आप लेंगे मोमेंट उसके लेफ्ट साइड में एंटी क्लॉकवाइज वाले आपको निगेटिव में ले लेना है, ठीक है, और क्लॉकवाइज वाले आपको पॉजिटिव में लेना है। तो इसका मतलब ये जो आर ए है ये पॉजिटिव में आएगा और बाकी ये सब के सब निगेटिव में आएंगे। तो ये हम यहां लिख लेंगे माइनस फाइव इंटू टू, ठीक है, बी से लेके फाइव तक का लेंथ ये टू हो जाएगा, ठीक है। ये बी के रिस्पेक्ट में यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज है, तो एंटी क्लॉकवाइज वाले देखो ये वाले, ये इसके लेफ्ट साइड में जो एंटी क्लॉकवाइज है वो निगेटिव में आएंगे, तो ये निगेटिव में है इंटू टू। उसके बाद थ्री जो है वो बी के रिस्पेक्ट में एंटी क्लॉकवाइज है इंटू फोर, तो माइनस थ्री इंटू ये फोर। उसके बाद ये यूडीएल का पॉइंट लोड सिक्स किलो न्यूटन, तो माइनस सिक्स इंटू बी से लेके सिक्स तक का लेंथ क्या होगा, ये टू टू और ये वन पॉइंट फाइव रहेगा, इसका आधा, ठीक है। तो ये indirectly two two four five point five, तो ये फाइव पॉइंट फाइव। इसके बाद ये जो आर ए है ये बी के लेफ्ट साइड में है, ये क्लॉकवाइज है, तो क्लॉकवाइज वाला पॉजिटिव होना है, तो पॉजिटिव में आर ए, आर ए का वैल्यू है seven point eight five seven into बी से लेके आर ए तक का लेंथ, तो ये सेवन है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो, जब आप इसको कैलकुलेटर में सॉल्व करोगे तो ये अप्रोक्सीमेटली आता है zero point zero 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 three या zero point zero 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 six, तो ये भी इनडायरेक्टली जीरो ही होता है, तो ये हम सीधा सीधा इसको जीरो लिख लेंगे। तो इस तरह से हमने B M at A and B M at B यहाँ पे लिख लिए जो कि जीरो है। हम आपको फिर से बता रहे हैं, एग्जाम में आपको ये वाली स्टेप लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आपने एग्जाम में directly B M at A zero लिख दिए, B M at B zero लिख दिए तो भी चलता है। बस आपको ये ब्लैक कलर में जो हमने लिखा है वो लिखना है, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। ये हमने आपको ऑप्शनल बताया, आप चाहे तो ऐसा भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो अब, अब हम यहाँ पे थर्ड यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे B M at C and D. देखो बी एम एट सी और बी एम एट डी ऐसा रह गया, तो बी एम एट सी, तो सी के लेफ्ट साइड में जितने फोर्सेस हैं उनके मोमेंट का समेशन। तो सी के लेफ्ट साइड में कितने फोर्सेस हैं, तो सी के लेफ्ट साइड में दो फोर्सेस रहेंगे, एक आर ए और एक ये यूडीएल का पॉइंट लोड, ठीक है, सी के लेफ्ट साइड में। तो हम यहां लिख लेंगे बी एम एट सी। तो देखो इसका कैलकुलेशन क्या होता है, सी के लेफ्ट साइड में आर ए है, ये क्लॉकवाइज है, तो ये क्लॉकवाइज है तो यहाँ पे पॉजिटिव में आएगा, और ये यूडीएल का पॉइंट लोड जो है वो एंटी क्लॉकवाइज रहेगा तो वो निगेटिव में आएगा, ठीक है। तो हम यहाँ लिख लेंगे seven point eight five seven into C से लेके ए तक का लेंथ ये है थ्री, उसके बाद यूडीएल का पॉइंट लोड ये निगेटिव में आएगा क्योंकि वो एंटी क्लॉकवाइज है, ठीक है। तो ये निगेटिव में यहाँ पे सिक्स किलो न्यूटन का पॉइंट लोड था इनटू सी से लेके वो पॉइंट लोड तक का लेंथ जो कि इसका हाफ हो जाएगा, थ्री का हाफ जो कि हो जाएगा वन पॉइंट फाइव, ठीक है। और इस तरह से इसको बस सॉल्व करना है। तो देखते हैं ये क्या आएगा। तो ये seven point eight five seven into three, ठीक है, minus six into one point five, तो ये आ चुका है पॉजिटिव में fourteen point five seven one. तो हम ये लिख लेंगे fourteen point five seven one positive में है, इसका यूनिट रहेगा किलो न्यूटन मीटर, क्योंकि ये मोमेंट है ना, इसीलिए इसका यूनिट किलो न्यूटन मीटर। तो ये हो गया बी एम एट सी। लेकिन B M at C find out करने के लिए हमने लेफ्ट साइड के फोर्सेस का समेशन लिया है, ठीक है। आप लेफ्ट साइड के फोर्सेस लेंगे तो भी चलता है, राइट साइड के फोर्सेस लेंगे तो भी चलता है। चलो अब एक काम करते हैं, सी के राइट साइड में सभी फोर्सेस का समेशन लेके आपको बताते हैं। आंसर देखना सेम आता है, क्योंकि हमने आपको डेफिनेशन के टाइम आपको वही कहा था, या तो लेफ्ट साइड के सभी फोर्सेस लो या तो राइट साइड के सभी फोर्सेस लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो और मैं आपको वो बता देते हैं, और में और तो सी के राइट साइड में अब यहाँ पे जितने फोर्सेस है वो सी के राइट साइड में दो फोर्सेस है, ये आरबी और ये फाइव, ये दोनों का समेशन लेंगे, ये दोनों के मोमेंट का समेशन लेंगे तो भी देखना यही आंसर आता है। तो सी के राइट साइड में फाइव, ये क्लॉकवाइज है, तो राइट साइड में क्लॉकवाइज जो होता है वो निगेटिव में होता है, तो ये निगेटिव में आएगा, और ये एंटी क्लॉकवाइज है तो ये पॉजिटिव में रहेगा। तो हम लिखेंगे निगेटिव में फाइव इंटू सी से लेके फाइव तक का लेंथ टू मीटर, तो हम ये लिख लेंगे टू। उसके बाद पॉजिटिव में आरबी का वैल्यू 6.142 इंटू सी से लेके आरबी तक का लेंथ, तो ये हो जाएगा 4, हम लिख लेंगे 4। बस इसको कैलकुलेट करो तो इसका आंसर आएगा, ये हमने कैलकुलेट किया है 14.568, तो ये हम यहां लिख लेंगे 14.568 किलो न्यूटन मीटर। ये अप्रोक्सीमेट आंसर आता है, एग्जैक्ट आंसर नहीं आएगा। जब कभी भी आप सॉल्व करोगे, क्योंकि पॉइंट में डिफरेंस हो जाता है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो डिफरेंस आ जाता है, तो उसके वजह से जो है वो एग्जैक्ट आंसर नहीं आएगा, थोड़ा सा 19-20 का फर्क पड़ेगा। जैसे 14.571 है तो 14.568 आएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप दोनों में से कोई भी एक मेथड फॉलो करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया बी एम एट सी, हमने सी के लेफ्ट साइड के सभी फोर्सेस का मोमेंट किए तो भी यही आंसर आएगा, और सी के राइट साइड के सभी फोर्सेस का मोमेंट लिए तो भी वही आंसर आया है, ठीक है। तो ये हो गया बी एम एट सी। और अब लास्ट बचा है बी एम एट डी, तो चलो ये लास्ट स्टेप हम करेंगे बी एम एट डी। तो देखो डी पे अगर आपको बी एम अप्लाई करना है तो आपको क्या करना है, डी के या तो लेफ्ट साइड के सभी फोर्सेस का मोमेंट लो या तो डी के राइट साइड के सभी फोर्सेस का मोमेंट लो। तो हम आपको दोनों तरह से बता देते हैं। तो डी के लेफ्ट साइड में टोटल कितने फोर्सेस है, तो डी के लेफ्ट साइड में टोटल तीन फोर्सेस है, आर ए, ये यूडीएल का पॉइंट लोड और ये थ्री, टोटल तीन फोर्सेस हो गए, ठीक है। डी के लेफ्ट साइड में ये क्लॉकवाइज है, ठीक है, तो ये पॉजिटिव में आएगा और ये दोनों एंटी क्लॉकवाइज है तो वो निगेटिव में आएंगे, ठीक है। तो चलो हम ये लिखेंगे, आर ए का फोर्स डी के रिस्पेक्ट में क्लॉकवाइज है तो ये पॉजिटिव में 7.857 इंटू डी से लेके आर ए तक का लेंथ, that is ये 5, ओके। उसके बाद ये यूडीएल का पॉइंट लोड, ये एंटी क्लॉकवाइज है, यूडीएल का पॉइंट लोड 6 किलोन्यूटन का है इंटू डी से लेके यहां तक का, तो ये 2 और ये 1.5, तो ये 3.5, ओके। और उसके बाद ये 3, ये एंटी क्लॉकवाइज, तो ये एंटी क्लॉकवाइज, तो ये निगेटिव में माइनस थ्री इंटू डी से लेके 3 तक का लेंथ, तो ये हो गया 2, ठीक है। बस इसको कैलकुलेटर में सॉल्व करो, देखते हैं इसका क्या आंसर आता है। 7.857 into five into five minus six into three point five minus six, तो ये आ चुका है प्लस में 12.285, तो ये हम लिख लेंगे twelve point, twelve point two eight five kilo newton metre, ठीक है। ये हो गया एक तरीका, हमने उसके लिए क्या किए, डी के लेफ्ट साइड के सभी फोर्सेस के मोमेंट का समेशन किए। चलो अब दूसरा तरीका, और डी के राइट साइड के सभी फोर्सेस का आपको मोमेंट लेना है, तो डी के राइट साइड में फोर्स एक ही है आरबी, बस आपको उसको लेना है। तो आरबी डी के रिस्पेक्ट में एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज है तो वो प्लस में आएगा रूल के अकॉर्डिंग, तो ये हम यहां लिख लेंगे 6.142 इंटू इंटू डी से लेके बी तक का लेंथ क्या है 2, तो इंटू 2 करेंगे, ठीक है। चलो अब देखते हैं इसका आंसर कितना आता है। अप्रोक्सीमेटली इतना ही आएगा जहां तक 6.142 इंटू 2 करेंगे तो ये आंसर आ चुका है 12.284, 12.284। देखो थोड़ा सा डिफरेंस हुआ है, 12.284 किलो न्यूटन मीटर, ठीक है। यहाँ 285 था, यहाँ 284 हुआ है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो फाइनली हमने बीएम कैलकुलेशंस पूरी तरह से कर लिए हैं। बीएम एट ए 0 है, बीएम एट बी 0 है, बीएम एट सी है 14.571 प्लस में और बीएम एट डी है 12.285 प्लस में। ये दोनों वैल्यूज पॉजिटिव में है। तो चलो फाइनली अब हम BMD ड्रॉ करते हैं इसके नीचे। सबसे पहले हम बेस लाइन बना लेंगे। तो ये देखिए हमने पहले बेस लाइन बना लिए हैं। लेफ्ट साइड का जो पॉइंट है वो है ए, राइट साइड का जो पॉइंट है वो है बी। और अब चलो सभी का वैल्यूज हम यहाँ रखेंगे। तो BM एट ए 0 है, तो BM एट ए 0 मतलब यहाँ पे रहेगा, BM एट बी 0 है तो यहाँ पे एंड होगा वो, ठीक है। और अब BM at C and D क्या है वो चेक करो। तो BM एट सी है 14.571 पॉजिटिव में है, पॉजिटिव वैल्यू बेस लाइन के ऊपर शो करना है, निगेटिव वैल्यू बेस लाइन के नीचे शो करना है। दोनों जो वैल्यूज है वो पॉजिटिव में है, मतलब वो दोनों ऊपर आएंगी, ठीक है। तो BM एट सी है 14.571, तो देखो ये सी की लाइन है, ठीक है। तो 14.571 तो यहां से ये ऊपर जाएगा प्लस में, प्लस में है ना तो इसलिए ऊपर जाएगा। तो ये हमने यहां तक शो किया, देखो यहां तक, ठीक है, ठीक है। 14.571 यहां पे हम लिख लेंगे, उसका जो वैल्यू है वो हम यहां लिख लेंगे, कितना आया है 14.571 किलो न्यूटन मीटर, इस तरह से, ठीक है। तो ये हमने यहां लिख लिया है। उसके बाद BM at D, BM at D क्या है देखो 12.285, ये भी प्लस में है तो ये बेस लाइन के ऊपर, देखो BM at D, D point पे ये D की लाइन है, तो ये 12.285 मतलब ये 14.571 से थोड़ा सा नीचे रहेगा। तो देखो यहां पे D की लाइन पे, तो ये हमने यहां पे शो किया है इस तरह से, ये देखिए यहां पे, ठीक है। इसका वैल्यू भी हम यहां लिख लेंगे 12.285 किलो न्यूटन मीटर, ठीक है। सभी का वैल्यू जो है वहां लिखना कंपलसरी है, ओके। तो हमने पॉइंट तो ले लिया है, देखो BM एट सी पॉइंट हमने यहां लिए, BM एट डी पॉइंट हमने यहां लिए, लेकिन अब इसको ज्वाइन कैसे करना है? ज्वाइन करते समय नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यहां पे गलती करते हैं, गलती नहीं होनी चाहिए, तो उसके लिए आपको रूल पता होना चाहिए। रूल क्या है? तो देखो यहां पे आप पहले तो यूडीएल के लिए सॉल्व करें, देखो यहां पे यूडीएल है, ठीक है। तो यूडीएल के लिए जब भी आप सॉल्व करते हैं तो BMD ड्रॉ करते समय BMD यूडीएल के लिए पैराबोलिक कर्व बनता है। पैराबोलिक कर्व को 2 डिग्री कर्व ऐसा भी कहते हैं। यूडीएल के लिए पैराबोलिक लॉ यहां पे हमें फॉलो करना पड़ेगा। तो ए से लेके ये सी तक, देखो ये जो सी का पॉइंट आपने लिया है, ए से लेके सी तक आपको पैराबोलिक कर्व ड्रॉ करना है। तो ये देखिए ये हम पैराबोलिक कर्व ये हम ऐसा पैराबोलिक कर्व हमने ऐसा ड्रॉ कर लिया है, ये हमने फ्री हैंड ड्रॉ किया है, आप चाहे तो कोई इंस्ट्रूमेंट का यूज करो, कोई दिक्कत नहीं है। ये हमने ऐसा पैराबोलिक कर्व यहाँ पे शो किया है, ये 2 डिग्री कर्व है, ये यूडीएल के लिए रहेगा। जब कभी भी आप यूडीएल के लिए सॉल्व करेंगे तो बीएमडी हमेशा पैराबोलिक कर्व, ऐसा पैराबोलिक आपको ड्रॉ करना है, 2 डिग्री कर्व इसको ऐसा बोलते हैं। और अब इसके बाद अब यहाँ पे पॉइंट लोड है, तो पॉइंट लोड के लिए जब भी आप सॉल्व करते हैं, जब भी आप बीएमडी यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, तो पॉइंट लोड के लिए आपको लीनियर कर्व शो करना पड़ता है। लीनियर कर्व यानी एक स्ट्रेट लाइन होती है जिसके वजह से बीएमडी ऐसा ट्रायंगुलर शेप में दिखता है, लीनियर कर्व जिसको 1 डिग्री कर्व बोलते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये जो हमने यहाँ पे ड्रॉ किया है ना, ये है लीनियर कर्व यानी 1 डिग्री कर्व। तो ये पॉइंट लोड के लिए हम सॉल्व कर रहे हैं, तो यहां से लेके यहां तक आपको ऐसा इंक्लाइंड लाइन ड्रॉ करना है, फिर यहां से लेके यहां तक भी एक इंक्लाइंड लाइन ड्रॉ करना है जो कि होता है लीनियर कर्व यानी 1 डिग्री कर्व। तो इसको हम डायरेक्टली ऐसा ज्वाइन कर लेंगे। ये देखिए, ये पहला, ये इसको ऐसा ज्वाइन करेंगे, ये पहला हो गया। डायरेक्टली आपको स्केल से स्ट्रेट लाइन ज्वाइन करना है और यहां से ये दूसरा स्ट्रेट लाइन जो है वो यहां से इस तरह से जाएगा नीचे, ये देखिए, ओके। तो ये आपको ए से लेके सी तक यहाँ पे पैराबोलिक पाथ दिख रहा है, देन सी से लेके डी तक स्ट्रेट लाइन इंक्लाइन में है जो कि लीनियर है, और आ, फिर डी से लेके बी तक ये भी एक लीनियर है, स्ट्रेट लाइन इंक्लाइन। और अब इसके अंदर हम यहाँ पे शेडेड लाइंस ड्रॉ कर लेंगे। तो ये देखिए फाइनली हमने इसके अंदर शेडेड लाइन ड्रॉ कर लिया है और ये बीएमडी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये बीएमडी और SFD ये दोनों के दोनों डायग्राम्स आपको समझ में आ गए होंगे। एसएफ कैलकुलेशन और बीएम कैलकुलेशन ये भी आपको समझ में आ गया होगा, ये हम उम्मीद करते हैं। और इस तरह से क्वेश्चन में जो कुछ भी फाइंड आउट करने के लिए कहा था, जो कुछ भी ये सॉल्व करने के लिए कहा था, ड्रॉ करने के लिए कहा था, ये हमने कर लिए। प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। ये पूरा प्रॉब्लम आपको अपनी प्रैक्टिस बुक में जरूर सॉल्व करके देख लेना चाहिए और SFD और BMD भी आपको ड्रॉ करना चाहिए ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। ये था आज का how to draw SFD and BMD ये टॉपिक का प्रॉब्लम नंबर 2। इसके पहले का जो हमने एक प्रॉब्लम लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.